हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Kaizen Innovation यूट्यूब चैनल में। और आज हम डिस्कस करेंगे कि play store app की मदद से आप कैसे जान सकते हैं कि आपके mobile के अंदर आज तक आपने जितनी भी ऐप इंस्टॉल की है वो सही है या नहीं। सही का मीनिंग ये दोस्तों कि वो हार्मफुल तो नहीं है ना, मतलब आपकी कोई डेटा का मिसयूज़ तो नहीं हो रहा है ना। एक्चुअली होता है क्या है कि play store को अगर गूगल के play store को ये ये लगता है कि ये ऐप अच्छी नहीं है तो वो बैन कर देता है अपने play store के अंदर, ठीक है। और वो उसके बावजूद भी आपने इंस्टॉल करके रखा हुआ है तो play store आपको बता देगा कि हाँ भाई ये ऐप आपके लिए सही नहीं है। तो वो आप कैसे जान सकते हो, वो उसी के बारे में हम आपको आज बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का नया ये एक इंटरेस्टिंग वीडियो। तो सबसे पहले हम चले जाते हैं हमारे play store app के अंदर। यहाँ पे मैं अपने play store app के अंदर आ गया हूँ और यहाँ पे ये जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है वहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। उसमें से जो ये फर्स्ट नंबर का ऑप्शंस देखने को मिल रहा है मैनेज ऐप एंड डिवाइस, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे यहाँ पे बहुत सारे दूसरे अलग ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। उसमें दोस्तों जो ये फर्स्ट वाला ऑप्शन है नो harmful apps found, वहाँ पे दोस्तों अगर आपके mobile के अंदर कोई अगर आपने ऐप डाला हुआ है जो सही नहीं है तो वहाँ पे यहाँ पे उसका नाम आ जाता। बट मेरे mobile में, मेरे केस में मेरे mobile के अंदर कोई भी ऐसा ऐप नहीं है, इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है नो harmful app found. अगर होता तो जस्ट आपको यहाँ पे क्लिक करना होता। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं यहाँ पे नंबर ऑफ लिस्ट आ जाता है कि भाई ये ऐप आपके लिए हार्मफुल है। इस तरह से दोस्तों आप जान सकते हो आपके mobile के अंदर कौन सी ऐप सही है या नहीं है। अगर अभी भी कुछ भी समझ में ना आया हो, किसी भी तरह की परेशानी हो तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, हम ज़रूर से आप लोगों की मदद करेंगे। हेल्प करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। So thank you guys to watching my video, bye, take care. मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।